vat savitri puja samagri, जी हाँ पूजा सामग्री आप लोग क्वेश्चन करें कि क्या क्या चाहिए वो भी आज डिटेल से वीडियो में बताऊंगी। और वट वृक्ष की पूजा के, बड़ की पूजा के बाद अपने बर की पूजा कैसे करें ये भी मैं बताने वाली हूँ, तो बने रहिए वीडियो में। Hello everyone, welcome back to my channel kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? आई होप सो आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। और ये है पूजा सामग्री, जी हाँ vat savitri puja samagri है। तो यहाँ पे देखिए मैं क्या-क्या ली हूँ। तो सबसे पहले कपड़ा देखिए, बांस का बैना है, गौरी है और ये अहिपन है और यहाँ पे श्रृंगार का सामान भी आपको दिख रहा होगा और मिट्टी का कलश है और चावल की ढकनी से ढका हुआ है। ये चना जो है फूला हुआ बहुत ज़रूरी रहता है, इस दिन सारे लोग फुला के पूजा करते हैं, चढ़ाते हैं। और यहाँ पे देख सकते हो आम, लीची, केला ये सब फल के लिए है। और ये है पेड़ा, जी हाँ चढ़ाया जाता है और एक प्रसाद स्पेशली पति के लिए भी निकाला जाता है। और यहाँ पे फूल है और ये है ग्यारह इक्कीस गांठ बांधा जाता है और चढ़ा के उसके बाद खुद पहना जाता है। तो ये माला बना हुआ है जो कि मैं चढ़ा के वट वृक्ष में पहनती हूँ। और, और यहाँ पे ये जो है पिठार, जी हाँ पिठार रखा हुआ है जो कि लगाया जाता है वट वृक्ष के पत्ते पे और उसके बाद ऊपर से पूजा किया जाता है। तो ये सब नॉलेज है मुझे और ये मैं अपने पूजा में रखती हूँ हर साल। तो मैं सोची क्यों ना आप लोग को दिखा दूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी सुहागन, जी हाँ पूजा के बाद फेरी देती हैं पाँच सात बार कच्चे धागे से। और आपको मैं बताई थी कि बट वृक्ष का जो पत्ता होता है उसका श्रृंगार किया जाता है, तो सारे लोग अपने बाल में लगाई हुई हैं, देख सकते हो यहाँ पे। और मैं आप लोग को ये बताऊं कि अगर आपके पति दूर रहते हैं तो आप कुछ ऐसा प्रसाद रखें जो कि कभी ख़राब ना हो, जब वो आए तो उनको वो प्रसाद ज़रूर खिलाए अपने पति को। और फिलहाल यहाँ पे मैं बताई थी कि पति का पूजा कैसे किया जाता है, तो यहाँ पे मैं जिस तरह से करती हूँ वो बताती हूँ। तो सबसे पहले मैं उनका पैर धोती हूँ, तो यहाँ पे देख सकते हो मैं अपने हस्बैंड का पैर धो रही हूँ। उसके बाद यहाँ देख सकते हो आ, कपड़े से मैं पोंछूंगी, पोंछने के बाद मैं कैसे कैसे कर... फिर सूखे हुए तौलिया से पैर पोंछती हूँ। पैर पोंछने के बाद अच्छे से पैर पोंछती हूँ, देख सकते हो। और इस दिन कहते हैं हमारे हस्बैंड को ज़्यादा ही अवभगत मैं कर देती हूँ, अवभगत नहीं कहते हैं इसको, प्यार बोलते हैं और उनको अवभगत लगता है। सारी महिलाएं इसी तरह से करती होंगी। और उसके बाद यहाँ पे देखो मैं अभी चंदन करूँगी, तो वो तिलक लगाना, जी हाँ बहुत ही शुभ होता है, तो वो तिलक मैं लगा रही हूँ, देख सकते हो। और तिलक लगाने के बाद तिलक लगाने के बाद जी हाँ अक्षत जो है वो छींटा जाता है, तो वो भी मैं करूँगी। और मैं बैठ के ही पूजा करती हूँ, मैं खड़े होके नहीं करती हूँ, बहुत को देखती हूँ खड़े होके करते हुए।
तो बैठ के कंफर्टेबल होता है, तो मैं वो भी बैठे रहते हैं, मैं भी बैठे रहती हूँ, तो बैठ के पूजा करती हूँ। उसके बाद अभी देख सकते हो कच्चा धागा जो होता है वो ये वो धागा है जो कि वट वृक्ष में जब आप फेरी देते हो उसी में से लाया जाता है। तो इस बार मेरे पास बहुत ज़्यादा ही था, अगर कोशिश करें कि थोड़ा सा बचा के ले आए और उसी में से अपने हाथ में भी धागा, कच्चा धागा बांधे, जी हाँ मौली, और अपने हस्बैंड को भी बांधे। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं अपने हस्बैंड को बांध रही हूँ हाथ में कच्चा धागा। और उसके बाद जी हाँ देखते रहिए पाँच सात ग्यारह ऐसे करके वो लपेट के और बांधा जाता है। उसके बाद प्रसाद दिया जाता है। जी हाँ, तो जो प्रसाद मैं स्पेशली अपने हस्बैंड के लिए चढ़ाई, इसमें चढ़ाया जाता है पति को देने के लिए, तो वही प्रसाद उनको दूंगी। उसके बाद और जो प्रसाद होता है वो सारे लोगों को दिया जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं प्रसाद दे रही हूँ उनको। तो ये सिर्फ हस्बैंड ही खाते हैं, बाकी घर के कोई सदस्य नहीं खाएंगे। और उसके बाद यहाँ पे मैं दीप आरती कर रही हूँ। जी हाँ, भोग लगाने के बाद आरती किया जाता है, तो आरती कर रही हूँ, यहाँ पे देख सकते हो। और ये रिकॉर्डिंग मेरे देवर जी कर रहे थे, पिछले साल वो किए थे, तो वो फुटेज मेरे पास था, तो मैं सोची क्यों न डिटेल से आप लोग को बताऊँ। और ये वो पानी है जो कलश में हम लोग रखते हैं हैं बट वृक्ष के नीचे। जी हाँ, वही कलश का पानी पिलाया जाता है, इसमें मीठा रहता है। और सारा कुछ हो गया तो प्रणाम कर रही हूँ। प्रणाम करने के बाद जी हाँ, ये जो बैना है इससे बैना से होका जाता है। जी हाँ, तो वही मैं पंखा होक रही हूँ। मैथिली में होकना बोलते हैं, यहाँ झेलना बोलते हैं, क्या बोलते हैं मुझे उतना नहीं पता है। आप लोग क्या बोलते हैं अपनी भाषा में वो मुझे बताइएगा। और उसके बाद जी हाँ, ये मैं उनके हाथ से लेके रख दी, अब उनको फुर्सत मिलेगा तो वो खा लेंगे। और देखिए कि मुझे क्या गिफ्ट मिलता है अपने, अभी मैं उनको अपने हाथ से खिला रही हूँ प्रसाद, क्योंकि खिलाना खिला ले देना चाहिए, क्या पता भूल जाए ना भूल, तो वही मैं कर रही हूँ। और पंखा जी, जी हाँ, इनको ये बहुत मज़ा आता है मेरे हाथ से सेवा करवाने में, और हर, हर पति को अपनी पत्नी से सेवा करवाने में अच्छा लगता है, कोई बात नहीं। तो उसके बाद देखिए मुझे क्या गिफ्ट मिलता है। तो तो यहाँ पे गोल्ड का, जी हाँ, गोल्ड का रिंग है, वो गिफ्ट मिलता है मुझे। तो कैसा लगा आप सभी को हमारा ये छोटा सा वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.